नमस्कार जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कम्प्यूटर का पूरा इतिहास जो आज हम लोग कम्प्यूटर चला रहे हैं और किसी भी काम को आसान तरीकों से कर पाते हैं उसे बनाने में कितना समय लगा किन किन बेक्तियों का महत पूर्न योगदान रहा सबसे पहले अबेकस का निर्मान हुआ था अबेकस एडिंग मसीन पास्कलाइन जैकवाड लूम क्या था डिफरेंस इंजन एनलिटकल इंजन एटोमेटिक सिक्वेंस कंट्रोल केलकुलेटर से लेके आज के एडवांस फीचर का कम्प्यूटर क्या है आप कल्पना कर सकते हैं कि आज से 3000 बर्ष पहले जब कुछ भी सुबधाय नहीं थी और कोई भी मसीन का आविस्कार नहीं हुआ था तभी चीन का एक बेलिलियो नामक बेक्ती ने आजएकस का निर्मान किया था जिससे जोड़ घटाव गुना भाग करने में काफ़ी हद तक असाम हो गई थी लेकिन एक तरह से समझेए कि ओ अपने माइंड से ही करना पड़ता था क्योंकि देखिए एक लकड़ी के फ्रेम में बना हुआ आविस्कार था जिसमें चहड में मोतियां पिरोई होती थी और से जोड़ घटाव गुना भाग इस तरह होता था कि उपर वाला एक मोति को पांच माना जाता था और जब जोडने के उपरांथ अगर 5 म Kopf नीचे दस जोड़ना है तो दू मोती नीचे और उसमें पलस करना है तीन पलस करना है चार पलस करना है तो ये नीचे से एक मोती उपर दो मोती उपर जितना भी जोड़ना है उसके अनुसार किया जाता था हलाकि इसका अविश्कार कुछ खास नहीं था पहले तो इसे बच्वन भी खेल लेता था लेकिन अब बच्वन भी खेले के नाम नहीं लेता ये देख लीजे आ स्मार्टफून से खेल रहा है बात आती है 17 सतावदी लगभग 1645 इस्वी में बलेज पास्कल के द्वारा एक मसीन बनाया गया जिसका नाम पास्कलाइन या एडिंग मसीन रखा गया क्योंकि यह मसीन केवल जोड ही कर सकती थी लेकिन हाँ जोड करने का स्पीड बढ़ गया और एक परकार से यह भी डिजिटल रूप से अंकों को दिखाती थी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि छोटे छोटे डिब्बी के यह कार में अंक को दर्शा रही है और यह घड़ी यह गाड़ियों में लगे ओडो मीटर के सिधान्त पर कारे करती थी इसे इसमें तुथभिल जैसा चक्रियां लगी होती थी नौ से दस चक्रियां लगी होती थी जिसमें जीरो से लेकर नौ तक अंक गुदा होता था यह जो चक्रियां आप देख रहे हैं उसमें जीरो से लेकर नौ तक अंक गुदा होता था और ऐसे घुमा घुमा कर घुमा घुमा कर उसे जोड़ा जाता था जैसे कि आपने पहले के मूवी देखे होंगे तो इस परकार का आपको टेलीफोन देखने के लिए मिला होगा जिसमें नंबर को घुमा घुमा कर कहीं भी कॉल लगाया जाता था उसी आधार पर एह मसीन काम करती थी और एक परतेक चकरी का अस्थानिय मान होता था जैसे कि एकाई दहाई स्टेकड़ा हजार लगातार एक से बढ़कर एक यंत्रों का निर्मान हो रहा था और उसी दोर में 1801 इसमी में फ्रांस का एक वेक्ती जो बुनकर था कपड़े ब बनाने में बहुत ज़्यादा समय और मेहनत लगता था तभी उस कपड़ा बुनने वाला बेक्ती ने अपने मेहनत और लगन से एक कपड़ा बुनने वाला मसीन का आविश्कार किया यह मसीन पूरी तरह से लकड़ी की ही बनी थी और लकड़ी के ही काड़ बोर्ट पर धेर सरे डिजाइन में छेद किया होता था और उसी काड़ बोर्ड या पंच काड़ से लुम को नियंतरित किया जाता था और कपड़े में डिजाइन तयार किया जाता था इसके साथ ही कपड़ा बनाने में बहुत कुछ मिहनत कम हो गई और अस्पीड में थोड़ी बृधी आगए इस मसीन को त्यार करने वाला का नाम जो सब जैकार्ड था और इसी के नाम पर मसीन का नाम रखा गया जैकार्ड लूम आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि पूरी तरह से लकड़ी का बना हुआ मसीन है और इसमें धेर सारे कार्डबोर्ड लगे हुए है और इसी कार्डबोर्ड में धेर सारे छिदर की होते हैं डिजाइन डिजाइन में और उसी से इस कपड़े के लूम को नियंतरित करके डिजाइन के रूप में त्यार किया जाता था फिर भी इस मसीन से कपड़े बनाने में कई घंटे लग जाते थे लेकिन आज के modern मसीन में कुछ ही मिंटों में कपड़े त्यार हो जाते हैं आप देख पा रहे होंगे कि यह है पुराने जमाने का मसीन जो लकड़ी का बना है और यह है हमारे नए जमाने का electricity मसीन जिसमें computer से काम होता है head लगा होता है monitor रहता है और जिसमें धागा उपर से लगाई है और नीचे से तुरत के तुरत कपड़ा पाई है मातर कुछ ही मिनट में एक कपड़े को बना कर तयार कर देती है अब बात आती है उनीची सताबदी की जब एक अंग्रेज गनितग जिसन नमरों की गन्ना और फास्ट कल्कुलेशन करने के लिए एक मसीन बनाने में लग गया और 1822 इसमें बना कर त्यार कर लिया जिस मसीन का नाम difference engine रखा गया लेकिन ये मसीन कुछ इरण आने लगी और ये मसीन कारगर ना साबित हो सका और अंग्रेज गनितगे के पास और पैसे नहीं थे कि वो इस मसीन में सुधार कर सकता उसमें पैसे लगा कर और बढ़िया तरीके से बना सकता था लेकिन उसके लगन और मेहनत को देखते हुए ब्रिटिस सरकार ने व्यवहन किया और अपना पैसा लगाया और एक वार फिर उनका मेहनत और लगन 1933 इसमी में चमक कर लोगों के सामने आया जब उन्होंने एनालिटिकल इंजन का निर्मान किया जिसका नाम बाद में बदलकर कम्प्यूटर रख दिया गया और उन्हें कम्प्यूटर का जनक कहा गया जी हां मैं बात कर रहा हूँ मिश्टर चाल्स बावेच का और यह मसीन बहुत ही कारिगर सावित हुआ इस मसीन में गेर और सौप्ट भी लगे हुए थे और यह पहला मसीन था जो प्रोग्राम से चलता था और इस मसीन के लिए बिस्व में पहला बार प्रोग्राम बनाया गया था जिसका प्रोग्रामिंग एडा अगस्ता नाम की एक महिला ने की थी जिन्हें पहला प्रोग्र सुधार से इसके बाद 1940 इसी में इसलिस दीटल कंपीटर बनाया गए था यह पहला विज्ली से चलने वाला कंपूटर था फिर 1945 जो में रच ज़ीन डिजपीटर बनाए गया लेकिन यह कंपीटर सिर्फ एलेउ मतलब सर्थमेटिक एंडो ओस लॉजिक करता था इसे फर्ष्ट नरान का कंप्विटर भी तहते यह कंप्वूटर कंप्यूटर के कारकwhel इतना बड़ा होता था बहुत बढ़ा बढ़ा किम्पीटर रहता था बढ़ा बढ़ा मसीन हैं लगी हुई थी एक से बसक्anor कमरा में अरता था इसके बाद 1969 इसमिक में 2nd जनेरेशन का कॉंपूटर, 1965 60 में 3rd जनेरेशन का और 1971 स्विक में 4th जनेरेशन का कंपूटर बनाया गया और आज कंपूटर का 5th जनेरेशन चल रहा है और आप देख पा रहे होंगे कि 5th जनेरेशन का कयम पूटर कैसे होते हैं आपके धरों में, ओफिस में, अस्कूल में, या फिर हस्पतालों में, देखने के लिए जो भी कम्पीटर मिल रहा है आजकल, वो सारे फिफ्ट जनरेशन के कम्पीटर हैं, केम्पीटर के इस इतिहास के चेप्टर से जुड़े कुछ महतोपुर्ण परस्ण उत्तर हैं, जो क क्या क्या चेंजिस हुए थे,